वाह दोस्तों, क्या match था आज का, जहां पर मैन इन ब्लू ने करी है अपनी तगड़ी वापसी, जहां पर अपने सबसे पुराने राइवल australia को दिया है मात। बता दें दोस्तों किस प्रकार से australia वर्सेस india के दूसरे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबले में बड़ा ही घमासान और क्लोज मुकाबला देखने को मिला, जहां आखिरी ओवर तक match गया। उसके साथ ही बड़े ही शानदार तरीके से Hardik Pandya की तूफानी पारी की बदौलत टीम ने जीत दर्ज कर ली है। उनका साथ दिया था Shreyas Iyer ने और बाकी सभी खिलाड़ियों ने भी पूरा दमखम दिखाया आज india के। कह सकते हैं कि आज के मुकाबले में india के ग्यारह खिलाड़ी खेलते हुए नजर आए थे, जहां पिछले कुछ मुकाबलों का हाल देखें तो एक दो खिलाड़ियों के बल्ले से रन आ रहे थे और एक आधा ही खिलाड़ी विकेट लेता था, लेकिन आज के मुकाबले में सभी ग्यारह खिलाड़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिए। गेंदबाजी में थोड़ा बहुत नाकामयाब साबित हुए, लेकिन हाँ, वो गलती आज माफ़ है क्योंकि india ने कर दिया है australia को पूरी तरीके से साफ है। बता दें दोस्तों किस प्रकार से australia ने शुरुआत में पहले बल्लेबाजी की थी, लेकिन टॉस जीता था कोहली ने। और आज देखा जाए तो पिछले चार मुकाबले जो भी खेले गए हैं australia के साथ, तीन one day और एक टी ट्वेंटी, वहाँ तीनों one day में जिसने भी पहले बैटिंग की उसने ही जीत हासिल करी और टी ट्वेंटी में भी जिसने पहले बैटिंग की उसने ही जीत हासिल करी। लेकिन आज australia ने पहले बैटिंग करी थी, लेकिन जीत हासिल करी india ने। अपने आप में ही एक नया कीर्तिमान स्थापित करती हुई टीम india, जहां पर शुरुआत में बल्लेबाजी करने के लिए उतरे खतरनाक दो बल्लेबाज australia के Matthew Wade और डार्सी शॉर्ट, लेकिन डार्सी शॉर्ट अपना कमाल नहीं दिखा पाए, जिसके चलते नौ गेंदों पर नौ ही रन बना पाए एक चौके की बदल बदौलत से। और पहले विकेट के तौर पर T Natarajan ने पहला ब्रेक थ्रू दिलाया था टीम india को। दूसरे छोर पर Matthew Wade अपनी ही पारी में अलग बिजी थे, क्योंकि आज उन्होंने बत्तीस गेंद का सामना करते हुए अट्ठावन रन की पारी दस चौके एक छक्के की मदद से खेली। यानी बत्तीस गेंद का सामना तो किया, लेकिन देखा जाए तो रन उन्होंने सिर्फ पंद्रह से बीस गेंदों पर ही बनाए, जहाँ पर दस चौके यानी कि चालीस रन ऐसे ही हो गए और एक छक्का यानी कि छियालीस रन ऐसे ही हो गए, यानी कि छियालीस रन बनाए और बाकी रन उन्होंने सिंगल डबल। उसके बाद डार्सी शॉर्ट की पहले विकेट जाने के बाद आए थे स्टीव स्मिथ। स्टीव स्मिथ से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें थे और ये उम्मीदों पर खरे भी उतरे, क्योंकि अड़तीस गेंदों का सामना करते हुए इन्होंने छियालीस रन की पारी खेली। लेकिन स्टीव स्मिथ को रोकने के लिए जब स्टीव स्मिथ australia के बेहतरीन बल्लेबाज हैं तो बेहतरीन गेंदबाज को सामने लाए Virat Kohli, जो थे Yuzvendra Chahal. Yuzvendra Chahal ने स्टीव स्मिथ की विकेट लेके दी, जहां पर कैच पकड़ी Hardik Pandya ने। जी हाँ दोस्तों, Hardik Pandya की जितनी तारीफ हो आज उतनी कम है, क्योंकि शानदार कैच की बदौलत बड़ा ब्रेक थ्रू मिला था, क्योंकि Matthew Wade और स्टीव स्मिथ की जो पारी पनप रही थी उसको रोक पाना बहुत ही मुश्किल लग रहा था एक समय पे, लेकिन बावजूद इसके Yuzvendra Chahal ने कमाल करके दिखाया और बड़ा ब्रेक थ्रू दिलाया था। लेकिन उससे पहले बात करें तो एक कोहली की द्वारा गलती की गई थी आज। कोहली ने गलती ये की थी कि Matthew Wade की बड़े ही कम रन पे एक विकेट हाथ लगने वाली थी, जहाँ पर कैच तो उछली थी लेकिन कोहली ने वो कैच को छटक दिया था। लेकिन उसी गेंद पर ही हमने देखा था कि जब कैच छटक गया तो Matthew Wade दूसरी तरफ देख रहे थे, उनको लगा कि इतनी आसान सी कैच गई है तो कोहली पकड़ ही लेंगे, लेकिन गलती यही हुई, कोहली के हाथ से कैच छूट गई और वो बीचों बीच पिच के आके खड़े हो गए थे Matthew Wade और दूसरे छोर तक पहुंचना उनके लिए मुश्किल था। इतने में Virat Kohli ने जो कैच छूटी थी उसी को उठा के KL Rahul की तरफ फेंका थ्रो और विकेट ले लिया गया रन आउट के तौर पर Matthew Wade का। Glenn Maxwell भी आए थे। Glenn Maxwell ने तेरह गेंदों पर बाईस रन की छोटी पारी लेकिन शानदार पारी खेली दो छक्कों की बदौलत। उसके बाद Moises Henriques भी आए, अट्ठारह गेंदों में छब्बीस रन की पारी इनकी बदौलत भी आई एक छक्के की मदद से। फिर उसके बाद Marcus Stoinis भी आए, सात गेंदों पर सोलह रन पारी खेलकर नाबाद रहे। और डी सैम्स जो आज अपना पहला मुकाबला डेब्यूट कर रहे थे इंटरनेशनल cricket में, तीन गेंदों पर आठ रन का सामना करा और एक चौका भी लगाया था। दोस्तों बात करें तो नटराजन की एक बार फिर से गेंदबाजी टीम india के लिए कारगर साबित हुई, क्योंकि नटराजन की बदौलत ही दो विकेट हासिल हो पाए बड़े बड़े, जहां पर पहला विकेट डार्सी शॉर्ट का गया था बड़े ब्रेक थ्रू के तौर पे और Moises Henriques का। अगर Moises Henriques का विकेट उस समय पे नहीं जाता तो वो खतरनाक फॉर्म में नजर आ रहे थे, क्योंकि अट्ठारह गेंदों पर छब्बीस रन की पारी Moises Henriques ने खेली थी, वो अपने आप में ही काफ़ी खतरनाक दिखाई दे रहे थे। आज Yuzvendra Chahal के नाम एक विकेट रहा चार ओवर में, लेकिन इक्यावन रन दिए, महंगे साबित रहे। नटराजन ने भी चार ओवर में बीस रन देते हुए दो विकेट लिया। Shardul Thakur ने भी चार ओवर में उनतालीस रन देते हुए एक विकेट लिया। Deepak Chahar भी आज खेले, Washington Sundar भी खेले, लेकिन इनको विकेट हाथ नहीं लगा, थोड़े महंगे साबित रहे। लेकिन महंगा सस्ता सब आज बराबर कर दिया बल्लेबाजों ने india के, क्योंकि शुरुआती क्रम के जो बल्लेबाज आए उन्होंने अपना दमखम दिखाना शुरू कर दिया। उनका इरादा कुछ अलग ही था, क्योंकि एक सौ चौरानवे रन बना दिए थे australia ने, अब india को बनाने थे एक सौ पचानवे रन बीस ओवर के अंदर, यानी कि करीब नौ दशमलव पाँच इकोनॉमी के साथ रन बनाने थे। जहां आपको दोस्तों बता दें किस प्रकार से KL Rahul और Shikhar Dhawan की धमाकेदार जोड़ी उतरी थी शुरुआत करने के लिए। दोनों ने बहुत ही अच्छी और शानदार शुरुआत दिलवाई, एक ड्रीम स्टार्ट कह सकते हैं जो मिला, क्योंकि दस रन प्रति ओवर बनाने थे तो शुरुआत से ही आगे लेके चलना था, जहां पर दस रन के रिक्वायर्ड रन रेट अगर एक दो ओवर भी खाली करते तो ग्यारह बारह पहुंच जाता, लेकिन उसको आगे निकलने ही नहीं दिया, क्योंकि KL Rahul और Shikhar Dhawan की बल्लेबाजी इतनी शानदार रही। Shikhar Dhawan जो पिछले कुछ मुकाबलों से लगातार जल्दी जल्दी आउट हो रहे थे, उन्होंने साबित कर दिया कि क्यों उन्हें लगातार टीम में चुना जा रहा है बेकार प्रदर्शन के बावजूद, क्योंकि उन्होंने आज छत्तीस गेंदों में बावन रन बनाए, चार चौके दो छक्के की मदद से। यही वो शुरुआत थी जो Shikhar Dhawan के बल्ले से आई। उसके बाद KL Rahul ने भी अपना गियर चेंज किया था, क्योंकि उनको पता था अच्छी शुरुआत मिल जाएगी तो उसके बाद कोहली, सैमसन, Hardik Pandya, अय्यर ये सब संभाल लेंगे। तो इन्होंने ऐसे ही करा, इन्होंने भी बाईस गेंदों पर तीस रन की अच्छी पारी खेली शुरुआत से ही दोस्तों, क्योंकि हम मिडिल की बात नहीं कर रहे, हम शुरुआत की बात कर रहे हैं। दो चौके एक छक्के इनके बल्ले से भी आए, लेकिन बॉलर Andrew Tye ने KL Rahul का विकेट लिया तो दूसरी तरफ Shikhar Dhawan का विकेट Adam Zampa ने लिया, कैच पकड़ी थी Mitchell Swepson ने। उसके बाद अब क्रीज पर थे Virat Kohli और Sanju Samson, जहां मिडिल में काफ़ी मुश्किल होता है क्योंकि स्पिनर गेंदबाज काफ़ी हावी रहते हैं और साथ ही साथ इसके ऊपर रिक्वायर्ड रन रेट लगातार बढ़ता जाता है, लेकिन कोहली इस प्रेशर को झेलना जानते हैं। कोहली ने एक छोर संभाले रखा, Sanju Samson ने दूसरे छोर से गेंद बदला, जहां पर एक चौका एक छक्का लगातार लगाया, लेकिन दस गेंदों पर पंद्रह रन ही बना पाए थे। बॉलर Mitchell Swepson ने इनकी विकेट ले ली।
अब इसके बाद Virat Kohli के सामने बड़ी चुनौती ये थी कि दूसरे छोर को संभाले रखें, क्योंकि सामने आ गए थे अब Hardik Pandya. Hardik Pandya को आप जानते ही हैं कि जो रिक्वायर्ड रन रेट अब बारह का पहुंच चुका था, उसको आराम से कवर करने के लिए जाने जाते हैं और कवर कर भी लेते। लेकिन दोस्तों आपको बता दें इन्होंने क्या करा, Virat Kohli ने एक गलत शॉट सिलेक्शन करते हुए चौबीस गेंदों पर चालीस रन की पारी खेल रहे थे और अंतिम समय में विकेट जाना कितना नुकसान दे सकता है यह बात आपको भी पता होगी। दो चौके दो छक्के इन्होंने लगाए थे, लेकिन अंतिम समय में इनकी विकेट चली गई थी, जिसकी वजह से आए थे Shreyas Iyer. अब Shreyas Iyer और Hardik Pandya क्रीज पर मौजूद थे, जहां पर दस गेंदों पर तेईस रन चाहिए थे। अब दोस्तों आप यहीं से सारा इमेजिन कर सकते हैं क्या हाल रहा होगा बल्लेबाजों का। लेकिन Hardik Pandya I P एल में ऐसे कई करिश्माई बल्लेबाजी कर चुके हैं, तो Shreyas Iyer भी दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान हैं, वो तो दबाव में ही खेलना जानते हैं। तो आज Shreyas Iyer ने पाँच गेंदों पर बारह रन लगाए, आखिरी की पाँच गेंदों पर। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं किस प्रकार से जो इन्होंने अंतिम ओवरों में पाँच गेंद खेली थी। हम ये नहीं कह रहे कि बीच में आए, हम ये कह रहे हैं कि अंतिम जो एक दो ओवर बचे थे उसमें आए और पाँच गेंद का सामना करते हुए इन्होंने बारह रन लगाए, एक चौका एक छक्का की मदद से। जिसके बाद इन्होंने छोर चेंज करके Hardik Pandya को दिया। आखिरी ओवर में करीब करीब चाहिए थे टीम को ज़्यादा रन, जहां पे पंद्रह से सत्रह रन चाहिए थे। उसके बाद Hardik Pandya ने इस स्कोर को भी आराम से चेस करा, जहां पर लगातार छक्के लगाने शुरू कर दिए और Hardik Pandya के बल्ले से आई नाबाद पारी बाईस गेंदों में बयालीस रन की, तीन चौके दो छक्के की मदद से। दोस्तों Hardik Pandya की एक खास बात बता दें कि Hardik Pandya को टीम में खिलाया जाता है ऑलराउंडर की भूमिका से, लेकिन अब इनकी भूमिका पूरी तरीके से बदल चुकी है। जो काम कभी महेंद्र सिंह धोनी किया करते थे, हम तुलना नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ आपको जानकारी दे रहे हैं कि जो काम कभी महेंद्र सिंह धोनी किया करते थे, अब शायद वही लक्षण इनको Hardik Pandya के अंदर दिखने लगे हैं टीम वालों के, क्योंकि जब जब टीम मुसीबत में फंसती है तो Hardik Pandya रन वैसे ही बनाते हैं जैसे कभी महेंद्र सिंह धोनी बनाया करते थे। दोस्तों हम बार बार फिर से ये कह रहे हैं, हम किसी से तुलना नहीं कर रहे, महेंद्र सिंह धोनी अपने आप में ही एक लेजेंड है, लेकिन Hardik Pandya की भी एक अलग ही पहचान कायम हो रही है। तो Hardik Pandya की उस पारी के बदौलत जहां पर पाँच गेंदों पर बारह रन चाहिए थे, वो बारह रन किस तरीके से बनाए, एक छक्का और दूसरा छक्का, फिर एक सौ पचानवे सटीक रन बने। यानी कि ये दबाव में खेला खिलाड़ी कि पाँच गेंदों पर बारह रन बनाने हैं, सिंगल डबल नहीं, ना ही कुछ, सीधा छक्का और छक्का, दो छक्के लगाकर इन्होंने match खत्म कर दिया। जहां पर आप देख ही सकते हैं किस प्रकार से match का अंत काफ़ी शानदार रहा और दो गेंद पहले ही match को जीत लिया गया। अपने आप में ही काफ़ी कायम बात है कि किस प्रकार से ये दोनों अंत करे और जीत दिला दी। सीरीज कर ली है टी ट्वेंटी के अपने नाम, अब रहेगी सबकी टेस्ट पर नज़र, क्योंकि टेस्ट में होगा फैसला कि कौन जीतता है सारी सीरीज। one day जीती Australia ने, टी ट्वेंटी जीती india ने। अभी एक मुकाबला टी ट्वेंटी का और रह रहा है, लेकिन टेस्ट के चार मुकाबले बड़े ही घमासान होने वाले हैं, क्योंकि डेविड वार्नर, पैट कमिंस, कई बल्लेबाजों गेंदबाजों को आराम दिया जा रहा है ताकि वहां पर उन सबों को आजमाया जाए। लेकिन आज का जो मुकाबला था वो अपने नाम कर लिया है इन्होंने। एरन फिंच नहीं खेले थे आज, बड़ी गलती हो गई क्योंकि इंजरी की वजह से वो नहीं खेले। डेविड वार्नर नहीं खेले, पैट कमिंस नहीं खेले। कह सकते हैं कि आज Australia ने थोड़ी बहुत ढील दी, लेकिन Matthew Wade की तरफ से काफ़ी अच्छी पारी आई, कप्तानी पारी आई, क्योंकि आज के match में वही कप्तान थे।
तो दोस्तों ये रहा पूरा match का हाल, जहां पर कोहली की छोटी कैच लेकिन फिर भी जीते match. कोहली ने पहले बल्लेबाजी नहीं की लेकिन फिर भी जीते match. कोहली की किस्मत दे रही है उनका पूरा पूरा साथ। यही होता है दोस्तों, जब हार होती है तो सभी लोग कोहली की बदनामी ठहराते हैं, लेकिन जब जीत होती है तब कोई भी सामने आके यही नहीं कहता कि ये वही किंग कोहली जिसने आज match जिता दिया। खुशी है दिल में कि किस प्रकार से match का अंत इस तरीके से किया गया जिसकी शायद उम्मीद हम करते हैं Hardik Pandya से। सलाम है Hardik Pandya की इस बल्लेबाजी को और Shreyas Iyer को कि उन्होंने पांच गेंदों पर आखिरी के बारह रन जड़े। दोस्तों आपको आशा करते हैं वीडियो अच्छी लगी हो, कुछ गलती या कुछ दिक्कत हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ ऐसी और अपडेट के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें, क्योंकि थर्ड टी ट्वेंटी से पहले कई बड़े बदलाव होंगे टीम india में, क्योंकि जितने प्लेयर्स अब आराम कर रहे हैं शायद उन्हें मौका मिलेगा, क्योंकि सीरीज़ तो अपने नाम कर ली है। तो उन्हीं बड़े बदलाव को जानने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और तीसरी टी ट्वेंटी से जुड़ी सारी जानकारी आपको मिलेगी। धन्यवाद।